JAGTE RAHO. प्रश्न आया कि मैं क्या करूं कि पुण्य अर्जित हो। पुण्य, अब तक पाप करते आए, अब तुम्हारे अंदर चाह आई कि पुण्य करें, तुम्हें पुण्य करना है, करो। जब कुछ बिना किए करे रह ही ना सको तो कुछ तो करो, कुछ ना कुछ तो तुम्हें करना ही है। यहाँ आने से पहले तुम समझते थे कि तुम पाप करते हो, थोड़ा समझ गए, आधा समझ गए, बुद्धि ने नया द्वार खोज लिया, पुण्य करना है, करो, लेकिन फिर पाओगे कुछ भी नहीं, पुण्य करके भी कुछ नहीं पाओगे। अच्छा, पहले ये सिद्ध करो कि तुम हो, तुम्हारा अस्तित्व है, क्योंकि जब भी तुम्हें कुछ करना है तो तुम्हारा होना तो आवश्यक हुआ ना। तो पहले यह सिद्ध करके दिखाओ कि तुम हो। यही तो अर्जुन को भ्रम था कि मैं पाप क्यों करूं, मैं स्वजनों को क्यों मारूं, और इसी आधार पर तो तुम्हारी गीता लिखी गई। लेकिन हुआ क्या, अर्जुन ने तो कृत्य नहीं किया जिसके लिए वह बार-बार मना कर रहा था, जिसे तुम भी पाप कहोगे। सभी को मारा, तुम भी कहोगे, तुम भी यही कहोगे मारना पाप है, तुम भी कहोगे भीख मांग लेंगे। और यह मत समझना तुम भीख ही मांग लोगे, वो तो दिखावा था, वो तो दिखावा होगा तुम्हारे जीवन में। तुम भीख नहीं मांगोगे, तुम दूसरे किसी और को मूर्ख बनाने की सोचोगे। कृष्ण ने क्या समझाया, तू होता कौन है? पाप करने वाला, पुण्य करने वाला, करने वाला ही तू नहीं है। तू तो बीच से हट जा, और प्रकृति, ब्रह्म, मैं जिस समय तुझसे जो करवाएं तू वो करने के लिए तैयार हो जा। बस इतना ही तो ज्ञान था। तुम्हें भी इतना ही समझना है कि तुम पहले पाप करते थे, तभी तो अपने आप को पापी कहते हो कि मैंने पाप किए। आज तुम्हें एक नया भाव प्रकट हुआ कि अब तुम्हें पुण्य करना है। तुम्हें ना पाप करना है ना तुम्हें पुण्य करना है। और जिस क्षण तुम ये समझ जाते हो, तुम्हें यह बोध हो जाता है और तुम उस अस्तित्व के आगे अपने को समर्पित कर देते हो, तो फिर ना पुण्य बचता है ना पाप बचता है। इसी पाप पुण्य में धंसकर तो तुम आज तक सुखी नहीं हो पाए, तुम्हें बोध नहीं हो पाया।
और अब मेरे कहे अनुसार तुम इनसे थोड़ा ऊपर उठो, ऊपर उठकर भी देख लो, तुम्हारे किए से कुछ भी पुण्य ना होगा। उल्टा जो भी करोगे उसी में उलझ जाओगे। तुम क्या सोचते हो? तुम जो सुबह शाम घंटियां बजाते हो, माथे रगड़ते हो, धूप अगरबत्ती की खुशबू से परमात्मा को रिझाने का प्रयत्न करते हो, सीधी भाषा में कहूँ तो परमात्मा को धोखा देते हो, उसको सिजदा करते हो, नमाजें पढ़ते हो, मंदिर मस्जिद गिरजे गुरुद्वारे में जाते हो, तो क्या वह पुण्य कर रहे हो? अगर वो पुण्य ही हो रहा है तो तुम अब तक सुखी हो गए होते, क्योंकि पुण्य का फल तो सुख होता है ना। देखो, पूछो स्वयं से, क्या तुम सुखी हो गए? नहीं, तुम्हारे किए से पुण्य कभी भी ना होगा। उल्टे तुम पुण्य करने में उलझ गए, और जहां तुम किसी भी कृत्य में उलझ गए वहीं फंस गए, वहीं बंधन हो गया। कभी पाप में उलझे थे, अब पुण्य में उलझ गए। कृष्ण कहते हैं अर्जुन से, तू करने या ना करने वाला होता ही कौन है? तू निमित्त मात्र है। एक वही ब्रह्म वही कर रहा है, उसी अस्तित्व को, उसी प्रकृति को सब कुछ करने दे। तुमने देखा, एक मरीज अस्पताल जाता है, वह पीड़ा से छटपटाता है। जब तक उसका ध्यान उसकी पीड़ा में रहता है, जब तक उसकी पीड़ा तिरोहित नहीं होती, डॉक्टर क्या करता है? पेन किलर देता है, उसे नींद की गोली देता है, उसे सुला देता है, वो दर्द अपने आप खत्म हो जाता है। तुम्हारा हटना आवश्यक है। जहां तुम बीच में बने रहे वहां कुछ भी कार्य घटित नहीं होगा, वहां सारे कार्य उल्टे होंगे। बस यही मैं तुम्हें समझाना चाहता हूं। तुम बीच में से हटो, ना तुम पाप करो ना तुम पुण्य। जो प्रकृति से हो रहा है तुम होने दो, तुम अपने आप को किनारे रख दो। अंत में आज इतना ही। तुम सबने मुझे ध्यानपूर्वक सुना, तुम्हारा कोटि कोटि धन्यवाद। तुम्हारे भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, JAGTE RAHO.